क्या आपको कभी एक साथ बड़ी राशी की जरुवत पड़ी है? आम तोर पर ऐसी स्थिती में लोन लेने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचता है लेकिन आज हम आपको प्रॉपर्टी लोन के फायदे के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें आपको बड़ी राशी मिलती है और साथ ही लोन चुकाने के लिए लंबी अगधी भी मिलती है प्रॉपर्टी लोन एक प्रकार का सिक्योर लोन होता है जिसमें आप अपनी प्रॉपर्टी को गिरवी रखकर लोन लेते हैं इसमें आप रेजिडेंशिल फ्लाट, आफिस, प्लॉट या दुकान जैसी कमर्शियल या रेजिडेंशिल प्रॉपर्टी को जमानत के तौर पर बैंक को प्रॉपर्टी को प्रॉपर्टी लोन पे लेना चाहता है तो वो अपरूर प्रोजेक्ट्स जो होते हैं उस पर लो करनी होती है जिसके आधार पर बिल्डर आपको अलोट्मेंट लेटर दे देता है फिर उसका पेमेंट का टाइमिंग होता है जिस टाइम पर भी आपको वो टाइम देता है इंदा मीन टाइम आपको उसकी पेमेंट करनी होती है या अधिया यदि आप वो पेमेंट बैंक के माध्यम से करते हैं तो bank आपको loan देता है और उन सभी payments की builder की तरफ से रसीद मिलती है और फिर full and final आपका agreement हो जाता है जैसे आपकी payment 100% builder के पास पहुच जाती है तो फिर आप registration के लिए apply कर सकते हैं और अधिकतर bank जो loan देते हैं वो registry case में ही देते हैं जिस दिन आपकी registry होती है bank की तरफ से जो dd मिलता है वो सीधा builder के नाम पर मिलता है in behalf of buyer जो भी उसको खजना चाता है उसके बिहाफ पर वो dd बनता है और वो bank उसको सीधा transfer builder के account में करता है और उसी दिन उसकी registry भी होती है प्रॉपर्टी लोन के अपने ही एक फाइदे हैं जैसे की प्रॉपर्टी लोन के तहत आप बड़ी राशी प्राप्त कर सकते हैं जो आपकी प्रॉपर्टी की कीमत के अनुसार तैह होती है इस लोन को चुकाने के लिए आपको 10 से 20 वर्ष तक की अधी मिल सकती है जिसे EMI की राशी कम हो जाती है इसमें tax benefit भी है जैसे प्रॉपर्टी लोन लेने पर आपको tax में छूड़ भी मिल सकती है हलाकि प्रॉपर्टी लोन लेने से पहले ये महत्वोंबून है कि आप सभी शर्तों और ब्यासदरों को समझ ले और अपनी संपत्ती की कीमत का आखलन कर ले ताकि आप जान सकें कि आपको कितनी राशी मिल सकती है इसके अलावा समय पर EMI का भुकतान सुनिष्टित करें ताकि आपकी संपत्ती पर कोई नकरात्मक प्रभावना पड़े लोकल 18 फरीदाबाद से जितंदर की रिपोर्ट